मुंबई से सटे नवी मुंबई के शहबाज गाउं में आज शनिवार को तीन मंजिला बिल्डिंग इंदीरा निवास गिर गई इस घटना के बाद बिल्डिंग के मलबे में कई लोगों के फसे होने की आशंका है दुरगटना की सूचना मिलते ही पुलिस, फायर ब्रिगेट, नगरपालिका और NDRF की टीम मौके पर पहुंची और रेस्क्यू ऑपरेशन में जुट गई है बताया जा रहा है कि तीन मंजिला बिल्डिंग गिरने से एक व्यक्ति की मौत हो गई है और दो अन्य घायल हो गए हैं तीन मंजिला बिल्डिंग में कुल 24 परिवार रहते थे शहबाज गाउ नवी मुंबई के सीबिडी पेलापूर इलाके में है नवी मुंबई के पाली का आयुक्त कैलाश शिंदे ने मीडिया से बात करते हुए बताया कि करीब आज सुबह पाच बजे के पहले ये बिल्डिंग गिर गई ये जी प्लस थ्री फ्लोर की बिल्डिंग है जो सेक्टर 19 शहबाज गाउं में है इस मंजिला बिल्डिंग में 52 लोग सुरक्षित बाहर निकाले और मलबे में फसे दो लोगों को बचाया गया है अभी दो लोगों के फसे होने की आशंका है उन्होंने आगे बताया कि NDRF की टीम बचाव अभियान कर रही है जिन दो लोगों को बचाया गया है वो हस्पिटल में है और उनकी हालत स्तिर है बिल्डिंग 10 साल पुरानी है और जांच की जा रही है दोशी के खिलाफ कारवाई की जाएगी जागरुक टाइम्स के लिए प्रितम सिंग की रिपोर्ट